भगवान श्री कृष्ण गीता के आत्मसंयम योग में श्लोक नंबर पाँच में कहते हैं, उद्धरेदात्मनात्मानं नात्मानं वसादयेत। मनुष्य को अपना उद्धार स्वयं करना चाहिए, अपना पतन नहीं करना चाहिए, क्योंकि हम स्वयं के मित्र हैं, स्वयं के शत्रु नहीं। योग परम मंगल की यात्रा है। योग के द्वारा मनुष्य परमात्मा तक, सत्य तक, आनंद तक पहुंचता है। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि एक व्यक्ति को जो साधक है, जो योग की तरफ चल रहा है, उसे परमात्मा से जुड़ जाना चाहिए, ऊंचाइयों की तरफ जाना चाहिए। मनुष्य को स्वतंत्रता मिली हुई है कि हम चाहें तो अपना अच्छा कर लें, हम चाहें तो अपना बुरा कर लें। हम अंतिम नर्क की भी यात्रा कर सकते हैं और अंतिम मोक्ष की भी यात्रा कर सकते हैं। हम चाहें तो सफलता हमारे कदम चूमेगी और हम चाहें तो निराश होकर एक फेल व्यक्ति की तरफ बैठ सकते हैं। सब कुछ हमारे अपने हाथ में है। मनुष्य के हाथ में परमात्मा ने दिया हुआ है, स्वतंत्रता दी हुई है, कर्म दिया हुआ है, परंतु अपने जीवन को किस दिशा की तरफ लेकर जाना है, ये हमारा खुद का निर्णय होता है, स्वयं का डिसीजन होता है। तो हम कैसा निर्णय लेते हैं, हम अपने मित्र बनते हैं या हम अपने शत्रु बनते हैं, ये हमें खुद से ही पूछना है। कौन होता है अपना शत्रु? शत्रु वह है जो अपने लिए दुख के बीज बोता है, खुद अपने हाथों से अपने लिए गड्ढा खोदेगा, कांटे लगाएगा, दुख के बीज बोएगा, और फिर जब फल आते हैं दुख के तो फिर चिल्लाता है कि मेरे साथ ऐसा क्यों, भगवान अच्छे लोगों के साथ बुरा क्यों करता है। हम भूल जाते हैं कि कर्म हमने किया था, बीज हमने डाला था और इस बीज का अब फल हमें प्राप्त हो रहा है। कई बार जो हमने गलती की उसका फल तुरंत मिल जाता है। जैसे अग्नि में कोई हाथ डाल दे तो तुरंत फल मिलेगा, हाथ जल जाता है। परंतु कई बार कुछ ऐसा हम कर बैठते हैं अनजाने में, किसी की हमने मजाक बना दी, किसी को कुछ बुरा कह दिया, तो वो फल फिर हमें बाद में प्राप्त होता है। कई बार तो अनंत जन्मों का फासला हो जाता है।
फिर हम कहते हैं कि इस जन्म में तो हम इतने पुण्य करते हैं, धर्म का काम करते हैं, हमने तो सबका ही भला किया, सबके लिए अच्छा बोला, पर हमारे बच्चों के साथ ही क्यों बुरा हो रहा है, हमारे परिवार के साथ क्यों बुरा हो रहा है। लेकिन हम भूल जाते हैं कि पिछले जन्मों की भी यात्रा है, वहाँ भी हमने कुछ जाने अनजाने कुछ कर्म कर दिए थे, कुछ बीज बो दिए थे। तो लोग भूल जाते हैं कि बीज बो दिए नीम के और फल चाहते हैं आम के, तो फल तो वही मिलेंगे। फल कसौटी है कि हमने कर्म कैसे किए थे, किस जन्म में कैसे किए, अब वो फल हमें प्राप्त होते हैं। अगर हम नदी की तरफ चल रहे हैं तो नदी तक ही पहुंचेंगे। जहाँ का हमने यात्रा कर ली वहीं पर ही व्यक्ति पहुंच जाता है। जैसे कर्म कर लिए फिर वैसा ही फल प्राप्त हो जाता है। तो इसलिए कर्म जो है बड़ी सोच समझ के करना चाहिए। तो जो अपना मित्र होता है वो क्या करता है, वो कोई ऐसा कार्य करता ही नहीं है जिससे आगे दुख मिले, कलह मिले, अशांति मिले। उसके कर्म होश में होते हैं, अवेयरनेस में होते हैं। वो बेहोशी में कर्म नहीं करता। जब बेहोशी में कर्म होते हैं तो फिर कुछ भी हो जाता है। लोग सोचते हैं कि सब हमें आशीर्वाद दें, सब हमारे लिए बहुत अच्छा बोलें, हमारी प्रशंसा की जाए, हमारा सम्मान हो, लेकिन खुद दूसरों के लिए कुछ नहीं करते। हम जो फेंकते हैं इस ब्रह्मांड में वही हमें प्राप्त होता है। हम पत्थर फेंकेंगे तो पत्थर ही मिलेगा, हम अपनी तरफ से अच्छे बोल फेंकेंगे तो वही आशीष फिर हमें भी प्राप्त होता है, वही प्रतिध्वनित होकर हमारी तरफ आने लग जाता है। लेकिन जब हमने जो पत्थर फेंका, किसी भी जन्म में फेंका था, जब उसका फल हमें मिलने लग जाता है, वही पत्थर मिलता है, बल्कि बड़ा होकर मिलता है, तब हम चिल्लाने लग जाते हैं, हमारे साथ ऐसा क्यों हो रहा है, हमारे साथ तो ऐसा होना नहीं चाहिए। बल्कि फिर गालियां देने लग जाते हैं, बुरा कहने लग जाते हैं, भगवान को भी कोसते हैं, संसार को कोसते हैं, अपने आसपास के लोगों को कोसते हैं। परंतु एक योगी, एक संत क्या करता है? क्या वो भी ऐसे ही कोसता है? एक योगी जो होगा, अगर कुछ बुरा हो भी रहा है उसके साथ किसी भी कारणवश, तो वह उसके लिए किसी को कोसता नहीं है, बल्कि जो बुरा फल मिला किसी भी कर्म की वजह से उसको सह लेता है और परमात्मा का धन्यवाद देता है कि वह कर्म समाप्त हो गया, उसका फल मिल गया, और आगे के लिए फिर कुछ गलत करने की सोचता भी नहीं है। तो जो साधक होगा, जो योगी होगा, वो अपने कर्म के फलों को भोगता है। तो ज्ञानी जो है वो हंस के भोग लेता है और जो अज्ञानी है वो रो रो के भोगता है। हमें भोगने तो पड़ते ही पड़ते हैं। कहते हैं भगवान बुद्ध के एक शिष्य मोगलायन रास्ते से जा रहे थे। अब उनको रास्ते में चलते हुए पत्थर लग गया, चोट लग गई, खून बहने लग गया। तो वो हाथ जोड़कर खड़े हो गए, आंखों से आंसू बह रहे थे और हाथ जोड़कर प्रार्थना करने लगे।
आसपास के जो भिक्षु थे कहने लगे, ये कोई प्रार्थना करने का समय है, इस समय चोट लगी है, हम इस पे कुछ दवाई लगा दें, आप यहाँ प्रार्थना कर रहे हैं। तो मोगलायन प्रार्थना से जब उठे तो उन्होंने कहा कि यही समय प्रार्थना का है। मैंने कभी किसी जन्म में किसी को पत्थर मारा था, आज उसका फल मुझे प्राप्त हो गया, ये अंतिम फल था, अब सारे कर्म समाप्त हो गए हैं, अब कुछ बाकी नहीं है। तो परमात्मा का धन्यवाद दे रहा हूँ कि तुमने ये मौका दिया। अब भीतर सब कुछ शून्य हो चुका है, परंतु ऐसी जो संभावना है वो सिर्फ एक ज्ञानी की ही होती है। जो अज्ञानी है, अगर पत्थर मिलता है तो वह गालियां देता है, अपशब्द कहता है, कोसता है इस संसार को। तो हमें कैसे जीवन जीना है ये हमें खुद सोचना है। जो अपना मित्र है वो अपने लिए कभी कांटे नहीं बोएगा, वो हर कृत्य सोच के करेगा। उसकी सोच, उसका व्यवहार, हर चीज़ बड़ा नपा तुला होता है, क्योंकि वो जानता है कि वो किसी और का बुरा नहीं कर रहा, वो अपना ही बुरा कर रहा है। जब हम किसी का बुरा करने का सोचते हैं, किसी को बुरा कहते हैं, तो उसका फल हमें ही मिलने वाला है, और वो जब मिलता है तब हम चिल्लाने लग जाते हैं। कहते हैं कि एक साधु एक गांव से जा रहा था, तो उसने देखा कि एक व्यक्ति अपने बैलों को गालियां दे रहा है। तो साधु पास गया और उस व्यक्ति से कहा कि तुम इन बैलों को क्यों गालियां देते हो, ये तो बेचारे कुछ कह भी नहीं पा रहे, तुम इन्हें क्यों बोलते हो, क्यों सता रहे हो। तो उस व्यक्ति ने कहा कि ये मुझे उत्तर तो दे नहीं सकते हैं, मुझे अपनी फ्रस्ट्रेशन निकालनी है, अंदर की भड़ास निकालनी है, तो मैं इन्हीं को गालियां दे देता हूँ और अपनी भड़ास निकालता हूँ। तो संत ने कहा कि ये तो और भी ज़्यादा महंगा सौदा हो गया, तुम तो एक आंतरिक संबंध बना रहे हो, अब ये बैल तो कोई उत्तर दे नहीं सकते, लेकिन जब इन गालियों का उत्तर तुम्हें मिलेगा आगे के जन्मों में तो बड़ा महंगा सौदा हो जाएगा, इसे बंद करो, तुम ये गालियाँ देना बंद करो। तो उस व्यक्ति ने उस साधु की बात मानकर गालियाँ देनी बंद कर दी। अब चार दिन तो उसने प्रैक्टिस की, साधु वहाँ से जा चुके थे, उस गांव से दूसरे गांव चले गए। चार दिन तक तो वो व्यक्ति अभ्यास करता रहा, कोशिश करता रहा, लेकिन उसके बाद वो थक गया। उसने कहा अब मैं क्या-क्या हिसाब रखूं, मैं बैलगाड़ी चलाऊं या गालियों का हिसाब रखूं, मुझसे तो नहीं होता। और ऐसा ही होता है, जब कोई संत कोई अच्छी बात बताता है तो चार दिन तो हम उसकी प्रैक्टिस कर लेते हैं, उसका अभ्यास कर लेते हैं, उस नियम का पालन कर लेते हैं, परंतु उसके बाद फिर हम वैसे के वैसे ही हो जाते हैं। तो ऐसा ही उस व्यक्ति के साथ हो गया। अब कुछ महीनों के बाद जब वो साधु दोबारा आते हैं तो देखते हैं वो व्यक्ति धुआंधार गालियां दे रहा है अपने बैलों को। तो जब जैसे ही पास गए, उस व्यक्ति ने देखा कि साधु ने मेरी गालियां सुन ली हैं, तो वो घबरा गया और घबरा कर बैलों को कहता है कि मेरे प्यारे बच्चों, ऐसी गालियां तो मैं तुम्हें पहले दिया करता था, ये मैं तुम्हें बता रहा हूँ, अब ऐसी गालियां तो मैं तुम्हें कभी नहीं दूंगा। तो साधु ने कहा कि तुम धोखा किसको दे रहे हो? ना तुम इन बैलों को दे रहे हो, ना मुझे, तुम स्वयं को धोखा दे रहे हो और ये जो धोखा है ये तुम्हारे लिए महंगा साबित होगा। तो मनुष्य जब किसी का बुरा करता है तो अपना ही बुरा करता है, ये हमें ध्यान रखना चाहिए। हम जो कर्म करेंगे उसका फल हमें प्राप्त होता है, इसलिए अच्छे कर्म करने चाहिए, पुण्य की तरफ चलना चाहिए। जैसे एक झील में पत्थर डाल दिया जाता है तो रिपल इफेक्ट होता है, तरंगें बनती जाती हैं, आगे तक दूसरे तटों को छूती चली जाती है। हम जो भी कर्म कर देते हैं उसकी तरंगें आगे चलती चली जाती हैं और फिर जब फल प्राप्त होता है तो लोग रोने लग जाते हैं। इसलिए सोच समझकर हर कर्म को कीजिए। गीता कहती है, भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, अपने मित्र बनने का अभ्यास कीजिए। तो मित्र क्या करेगा, योगी क्या करेगा, सबके लिए मंगल कामना करने लगता है, सबके लिए अच्छा सोचता है, चलते हुए पक्षियों के लिए, आकाश के लिए, धरती के लिए, पत्थरों के लिए भी प्रार्थना करता है। और ऐसा करते हुए उसके अंदर तो मंगल आता ही आता है, वो पूरे विश्व के अंदर भी मंगल फैलाता है। ऐसा ही जीवन अगर हमारा हो जाए तो हमारी ज़िंदगी में सदैव आनंद रहेगा, खुशियाँ रहेंगी और हमारा जीवन स्वर्ग सा बन जाएगा। सभी को hariom.
सभी भक्तों के लिए बहुत बहुत आशीर्वाद, बहुत बहुत शुभकामनाएं और सभी को आमंत्रित कर रहा हूं मैं ऋषिकेश हिमालय गंगा तट पर बैठ कर के हम लोग प्रत्येक वर्ष की तरह इस बार फिर साधना में, ध्यान साधना में शामिल होंगे। यह कार्यक्रम रहेगा 17 नवंबर से 20 नवंबर 2022।
तो आप परमार्थ निकेतन में गंगा तट पर और हिमालय के उस आंगन में जहां श्रद्धा भाव से प्रत्येक वर्ष हम लोग साधना करते हैं, इस बार की साधना बहुत ही बहुत अद्भुत होने वाली है। उसके संबंध में अलग से आपको जानकारी देंगे क्या-क्या लाभ आपने उसमें प्राप्त करना है। बस अब से तो इस समय यही निवेदन करूंगा कि आप लोग तैयारी कर लीजिए और जो लोग हिमाचल में नहीं जा पाए थे, मनाली नहीं जा पाए थे, तो उन सब के लिए अवसर है कि वो ऋषिकेश अवश्य पहुंचे। और इस बार इस बात का भी ध्यान में रखा गया है कि पहले जैसे जो है वो एक समय होता था कि जब बहुत भीड़ भाड़ हो जाती थी गंगा तट पर, इस बार ऐसी तिथियां रखी गई हैं कि जिससे आपको पूरा अवसर मिल सके और शांति में आप जो है वहाँ साधना भी कर सकें, गंगा स्नान भी हो सके और वहाँ की आरती में भी भाग ले सकें। तो आप सभी के लिए बहुत बहुत आशीर्वाद, मंगल कामनाएं और आमंत्रण भी।